उत्तर परदेश के अम्रोहा नगर की कोटवाली पुलिस ने मुखबीर की सूचना पर शहर के महोला इकरार नगर मिस्थित एक घर में बने गोदाम से 21 लाक रुपे की अवैद अंग्रेजी शराब सहित एक आरूपी को गिरफतार किया है चापे मारी के दुरान पुलिस को तीन गाड़ियां भी मिली है लेकिन पुलिस की चापे मारी के दुरान बाके के चार आरूपी पूलिस के आने से पहले ही फरार हो गए बतादे की शहर में अवैश शराब का गोरक धंदा बड़े पैमाने पर चलता है होली के तोहार की मदे नजर बड़े शराब माफिया शराब के गोरक धंदे को बरकरार रखने के लिए माल स्टोक करने में जुटे हुए है इसे के तहट अमरोहा नगर के महुला एक रार नगर में बने एक मकान के अंदर गोदाम पर शहर के महुला लालबाग निवासी धर्मिंदर उफची को नाम का युवक अवैश शराब को तसक्री करके लाया था और गोदाम में उतार रहा था इसे दरार मुखवेड ने पुलिस को सूचना दे थी जिसके बाद कोतवाली पुलिस की टीम मोके पर पहुची और मोके से 360 पेटी अंग्रेजी शराब बरामद हुई जिसमें 2520 बोतल और 72 पोवे बरामद हुए है जिनकी कीमत लगब 21 लाग बताई जा रही है पुलिस ने गिरफ्तार आरोपी के खिलाफ मुकत्बा दर्जकर वैदानी कारिवाही शुरू कर दी है और फरार आरोपी की तलाश की जा रही है ले लेजाने में उप्योग की आ जाता था मोके से एक अब्युक्त गिरफतार हुआ है ऌर चार अब्युक्त भी फरार है उनकी तलाश चल रही है उनको भी सिग्रही जिघर खर MARKA कि जो मुकेदमा धर्ज हुआ है उन Đहराओं में उनको जेल पर जाए Dicka ऐसे ही लिटेस कोब रहे पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक करें हमारी चैनल को लाइख, शेर और सब्सक्राइब करें हैन्ने वाद विट एंटराइब